तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस नए वीडियो में। ये हमारा सेकंड वीडियो है DC Machine के ऊपर। तो हम डायरेक्ट सीधे अपने क्वेश्चन पे चलते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन जो है वो है कि किसी भी डीसी शंट जनरेटर के बाहर क्षेत्र में प्रतिरोध लगाने से क्या होता है। जो एक्सटर्नल रेसिस्टेंस हम ऐड करते हैं डीसी शंट जनरेटर में, तो क्या होता है, उसमें वोल्टेज का मान जो होता है वो घट जाएगा। डीसी शंट जनरेटर में अगर हम एक्सटर्नल रेसिस्टेंस जोड़ते हैं तो वहाँ पे क्या होता है, वोल्टेज का मान जो होता है वो घट जाता है। डीसी शंट जनरेटर का मुख्य उपयोग जो होता है जनरली बैटरी चार्जिंग में करते हैं, बैटरी चार्ज करने के लिए करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो डीसी शंट जनरेटर का क्या होता है, इसका जो कर्व का कैरेक्टरिस्टिक कैसा होता है, तो स्लाइटली ड्रॉपिंग कैरेक्टरिस्टिक कर्व होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। बैटरी को चार्ज करने के लिए निम्नलिखित में से किस उप जनरेटर का उपयोग किया जाता है? तो जनरली जो है बैटरी चार्ज करने के लिए डीसी शंट जनरेटर का प्रयोग किया जाता है, जिसका हमने पहले भी डिस्कस किया, डीसी शंट जनरेटर का। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलते हैं। तो बैटरी को चार्ज करने के लिए शंट जनरेटर का प्रयोग किया जाता है। शंट का विलक्षण जो होता है डूपिंग होता है। इसका उपयोग डीसी एक्साइटर के रूप में भी किया जाता है, यानी कि वैसा मोटर जो सिंगल फेज का इंडक्शन मोटर होता है या वैसा जिसमें खुद से घूमने का वो नहीं रहता है उसमें प्रोसेस, तो वहाँ पे एक्साइटेशन देने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, डीसी शंट जनरेटर का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। डीसी जनरेटर का ईएमएफ किस पर निर्भर करता है? तो डीसी जनरेटर का ईएमएफ, अब ईएमएफ के लिए हमने फार्मूला देखा था कल, बैक ईएमएफ का फार्मूला जो होता है phi Z N by sixty गुने पी बाई ए। ए का मान जो है, ए का मान दो होगा वेव वाइंडिंग के लिए और ए का मान पोलो की संख्या के बराबर होगा लैप वाइंडिंग के लिए। ये फार्मूला है। अब बैक ईएमएफ आप देख सकते हैं पोलो की संख्या पे, समांतर पथों की संख्या पे, स्पीड पे, चालक की संख्या पे और फ्लक्स पे, ये सभी पे निर्भर करता है। तो अब हम ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन में हमारा क्या है, कम्यूटेशन, दिक् परिवर्तन, स्पीड, फ्रीक्वेंसी और ब्रश संपर्क या ड्रॉप। तो फ्रीक्वेंसी इसमें नहीं आता है, तो इसका आंसर क्या होगा, स्पीड होगा।
तो हमेशा कॉन्सेप्ट को याद रखना ज़्यादा ज़रूरी होता है। DC Generator का क्वेश्चन है कि DC Generator की वोल्टता को बढ़ाने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं। तो जनरली जो वोल्टता को बढ़ाने के लिए फार्मूला भी हमने देखा है, phi Z N by sixty गुने पी बाई ए। अगर बाकी सभी मान को हम कांस्टेंट रखते हैं तो बैक ईएमएफ है जो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा एन के, यानी कि अगर हम स्पीड बढ़ा देंगे तो वोल्टेज का मान भी बढ़ेगा। तो इसका आंसर देख सकते हैं, ऑप्शन देखते हैं। Decrease the air flux gap flux density नहीं है। Decrease the speed of rotation, speed को कम करेंगे तो बैक ईएमएफ का मान जो होता है वोल्टता का मान कम हो जाएगा। आर्मेचर की लंबाई को बढ़ाने से नहीं, इसका सही आंसर क्या है, बी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। DC Generator के आर्मेचर के कुंडलन में ईएमएफ प्रेरित होता है जब आर्मेचर क्या होता है, आर्मेचर कहाँ घूमता है, मैग्नेटिक फ्लक्स के बीच में घूमता है। जब एक यह एक DC Generator का या DC motor का योक है, इसके बीच में आर्मेचर होता है और यहाँ पर क्या होता है, पोल होता है, नॉर्थ पोल और साउथ पोल। इसके बीच में यहाँ पर पोल्स में फील्ड वाइंडिंग होती है और आर्मेचर में क्या होता है, इसका आर्मेचर वाइंडिंग है। तो जैसे ही इसको सप्लाई से कनेक्ट किया जाता है, मोटर हो या जनरेटर, तो ये क्या होता है, आर्मेचर जो होता है घूमता है, तो किसमें घूमेगा, तो मैग्नेटिक फ्लक्स के बीच में ही घूमेगा, मैग्नेटिक फील्ड में, चुंबकीय क्षेत्र में। तो चुंबकीय क्षेत्र इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। एक DC Generator को क्या कहा जाता है? DC Generator के बारे में हमने पढ़ा था कि जो DC Generator को क्या कह सकते हैं, तो DC Generator क्या करता है या DC Machine को क्या बोल सकते हैं, वो एसी को डीसी में चेंज करता है, तो वो क्या है, एम्पलीफायर, रोटेटिंग प्रवर्धक के रूप में। इसका ऑप्शन सही ऑप्शन यही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ईएमएफ निर्माण में आर्मेचर विद्युत परिपथ के कौन से हिस्से सक्रिय होते हैं? तो आर्मेचर का कौन सा हिस्सा सक्रिय होता है, तो आर्मेचर जो घूमने वाला रोटेटिंग पार्ट होता है उसमें कई स्लॉट कटे होते हैं और इसी स्लॉट के बीच में क्या होता है, वाइंडिंग की जाती है और ये सब एक दूसरे से अलग होते हैं। तो जो आर्मेचर के slot, the coil side inside the slot, ये इसका सही ऑप्शन होगा, इसका सही आंसर है।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, DC Machine में आर्मेचर एमएमएफ मैग्नोमोटिव फोर्स का वेव आकार कैसा होता है? तो वेव फॉर्म जो होता है ट्रायंगुलर होता है, याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, दिष्ट धारा मशीन की उत्तेजित कुंडलियाँ किससे जुड़ी होती हैं? तो एक्साइटेशन जो कुंडली होता है वो ध्रुव के चारों ओर जुड़े होते हैं। इसका आंसर क्या है? पोल के चारों ओर जुड़े होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। दिष्ट धारा मशीन की एक्साइटेड कुंडलियाँ ध्रुव के चारों ओर जुड़ी होती है। ध्रुव खांचों पर कुंडलन को लगाकर ध्रुव को एक उत्तेजित किया जाता है। इस कुंडली को उत्तेजित या क्षेत्रीय कुंडलन को उत्तेजित कहते हैं। क्षेत्रीय कुंडलों के वर्तनों यानी लपेटों की संख्या अनुप्रस्थ काट मशीन के प्रारूप पर निर्भर करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, DC Machine में दिक् परिवर्तक खाली स्थान की तरफ व्यवहार करता है। चूँकि कम्यूटेटर काफ़ी इम्पोर्टेंट पार्ट होता है, कम्यूटेटर काफ़ी इम्पोर्टेंट पार्ट होता है DC Machine के लिए, तो ये इसका क्या है, तो ये एक रेक्टिफायर की तरह कार्य करता है। तो ये फुल वेव रेक्टिफायर होगा क्योंकि ये पूर्ण एसी को पूर्णतः यूनिडायरेक्शनल डीसी में चेंज कर देता है। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। DC Machine में कम्यूटेटर फुल वेव रेक्टिफायर की तरह व्यवहार करता है। कम्यूटेटर का प्रयोग DC Machine में एसी से डीसी एवं डीसी से एसी बदलने हेतु किया जाता है। DC motor में कम्यूटेटर तथा ब्रश की मदद से एक दिशीय बल आघूर्ण भी उत्पन्न होता है। यूनिडायरेक्शनल टॉर्क का भी प्रयोग किया जाता है, यूनिडायरेक्शनल टॉर्क। और इसका नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Under commutation give rise to sparking the trailing edge of the, इसका दो क्वेश्चन जो आता है, अंडर कम्यूटेशन का क्या कारण होगा, तो ट्रेलिंग एज पे, ब्रश के ट्रेलिंग एज पे स्पार्किंग होगा तो अंडर कम्यूटेशन होगा, और लीडिंग एज पे स्पार्किंग होगा तो ओवर कम्यूटेशन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, DC Generator में यदि ब्रश को कुछ मात्रा से आगे स्थानांतरित कर दिया जाए, अग्र स्थानांतरित कर दिया जाए, तो आर्मेचर रिएक्शन का क्या प्रभाव होगा? तो आर्मेचर रिएक्शन जो है partially demagnetising and partially cross magnetising होगा।
दोनों चीज़ होगा इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि फुल पिच वाइंडिंग के लिए दोनों कॉइल साइड्स में उत्पन्न जो वोल्टेज होते हैं वो एग्जैक्टली फेज में होंगे और आउट ऑफ फेज जो होते हैं शॉर्ट पिच कॉइल, अगर शॉर्ट पिच कॉइल होगा तो आउट ऑफ फेज होंगे और फुल पिच कॉइल में होंगे तो सेम फेज में होंगे, शॉर्ट पिच कॉइल में 180 से कम होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। DC Machine द्वारा जनरेटर के रूप में अथवा मोटर के रूप में कार्य करने पर निम्नलिखित में से कौन सी राशि समान दिशा को कायम रखती है? कह रहा है कि कोई भी DC Machine है, ठीक है, कोई भी मशीन जो है डीसी है और उसको अगर हम जनरेटर के रूप में प्रयोग करते हैं या मोटर के रूप में, तो कौन सा टर्म है जो हमेशा उसका दिशा राशि समान होता है, तो वो इंड्यूस्ड ईएमएफ है, क्योंकि दोनों में सेम ही फार्मूला होता है, phi Z N, phi Z N by sixty गुने पी बाई ए। तो अब देख सकते हैं इसमें फार्मूला भी सेम दिया हुआ है जो हमने डिस्कस किया। बैक ईएमएफ का फार्मूला है phi Z N by sixty गुने पी बाई ए। लिखने का तरीका कुछ भी हो सकता है, आप जिस तरह से इसको याद रखते हैं वही आपका सही तरीका है। फाई का मान है फ्लक्स, जेड का मान है आर्मेचर चालक की संख्या, आर्मेचर में कितना कंडक्टर है, आर्मेचर की स्पीड कितनी है, पोल की संख्या कितना है, ए का मान जो हमने बताया था आर्मेचर में समांतर पथों की संख्या, और ये क्या है प्रेरित विद्युत वाहक बल। और एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा, वेव वाइंडिंग के लिए दो होता है ए का मान, और लैप वाइंडिंग में ए का मान यानी समांतर पथों की संख्या पोलों की संख्या के बराबर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। घूर्णन मशीनों में अवरोध वाला घूर्ण उपस्थित होता है जब, कह रहा है कि रिलक्टेंस टॉर्क जो होता है रोटेटिंग मशीन में प्रेजेंट होता है जब। इसका आंसर देखते हैं, reluctance seen by the working MMF vary. इसका आंसर होगा reluctance seen by the MMF vary. Next question पे चलते हैं। DC Machine है उसमें जो वेरिएबल लॉस होता है वो कौन सा लॉस होता है? तो जनरली जो आयरन लॉस होता है वो कांस्टेंट लॉस होता है, फिक्स लॉस होता है, क्योंकि कोई एक मशीन वो अगर बन गई है उसका एक रेटिंग है, अगर फाइव के बी ए का मशीन है तो उसमें आयरन लॉस फिक्स होगा। लेकिन अगर लोड बढ़ता है तो क्या होगा, उसका कॉपर लॉस का मान चेंज होते रहता है। जितना लोड ज़्यादा होगा कॉपर लॉस का मान क्या होगा, बढ़ेगा। तो सेम ट्रांसफार्मर में भी यही टर्म आता है और इसमें भी यही टर्म। इसका आंसर क्या है, आर्मेचर कॉपर लॉस। देख सकते हैं आर्मेचर कॉपर लॉस इसका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। कम्यूटेटर खंड आर्मेचर कंडक्टर से किसके द्वारा जुड़े होते हैं? तो कॉपर लक्स के माध्यम से इसको क्या किया जाता है, जोड़ा जाता है। Use of fractional pitch winding, fractional pitch winding का प्रयोग क्यों करते हैं हम लोग? तो ये मेक it स्टीपर, इसे दृढ़ बनाता है, क्षरण प्रतिघात में कमी लाता है, मशीन की अक्षीय लंबाई को क्या करता है, कम करता है, इसीलिए हम लोग फ्रैक्शनल पिच का प्रयोग करते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है सैंतीस नंबर का क्वेश्चन है, लैप कुंडलन को किस प्रकार की मशीनों में वरीयता दी जाती है? ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और ये रिपीटेड है, आप देख सकते हैं कितने एग्जामों में पूछा गया। F C I, D M R C, L M R C, U P Jal Nigam, A E electrical, E S I C, J electrical, यानी कि काफ़ी बार एग्जाम में ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है। तो हमने डिस्कस भी किया था कि लैप वाइंडिंग का अर्थ क्या है, तो लैप वाइंडिंग में लो वोल्टेज और हाई करंट, और वेव का बात रहेगा तो वेव वाइंडिंग में क्या होता है, हाई वोल्टेज और लो करंट। तो अब हम ऑप्शन चेक करते हैं, तो इसका आंसर है उच्च धारा और निम्न वोल्टेज, तो इसका सही आंसर सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए अब इसका ऑप्शन जो हमने लैप कुंडलन में समांतर पथों की संख्या पोलों की संख्या के बराबर होता है, जो बार बार हमने डिस्कस किया है। आवश्यक ब्रश की संख्या पोलों की संख्या के बराबर ही होते हैं और आमतौर पर ये 500 किलोवाट से अधिक का होता है। शंट जनरेटर का व्यापक, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। शंट जनरेटर का व्यापक रूप से कहाँ उपयोग किया जाता है? जहाँ पर कांस्टेंट, कांस्टेंट वोल्टेज रिक्वायर्ड हो वहाँ पर इसका प्रयोग किया जाता है। जहाँ संकीर्ण भार क्षेत्र पर नियत वोल्टेज का रिक्वायर्ड होता है वहाँ पे शंट का प्रयोग कर जा, किया जाता है। चार्जिंग में भी इसका उपयोग किया जाता है। DC Generator के मामले में क्या होगा यदि चुंबकीय अक्ष ज्यामितीय अक्ष के संपाती हो जाता है? तो इसका ऑप्शन देखते हैं।
तो जनरेटर पर कोई भार नहीं है। ऐसा होने पे क्या होगा, जनरेटर पे कोई लोड नहीं है तो ऐसा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, थोड़ा इसको विस्तार से देखते हैं। ये एक न्यूमेरिकल है, तो न्यूमेरिकल भी जानना आपको काफ़ी ज़रूरी है आपके एग्ज़ाम पर्पस के लिए। तो सबसे पहले डिटेल क्वेश्चन देखो, देख के घबराना नहीं है दोस्तों। ये सबसे पहले हम देखते हैं ये क्या है, शंट जनरेटर है। सबसे पहला क्या है, जनरेटर है, और उसमें कौन सा जनरेटर है, शंट जनरेटर। चूँकि जनरेटर में क्या होता है, बैक ईएमएफ का मान जो होता है supply voltage plus I A into R A, और यही अगर मोटर होता तो वहाँ पे प्लस के जगह पे माइनस होता है। ये फार्मूला भी आप याद रख सकते हैं। जनरेटर के लिए V plus I A into R A होता है और मोटर के लिए क्या होगा, V minus I A into R A होता है। अब हम देखते हैं प्रेरित ईएमएफ का मान कितना है, 500 दिया हुआ है। आर्मेचर प्रतिरोध का मान दिया हुआ है, आर ए का मान जो है 0.2 ओम है। यदि आर्मेचर धारा 200 एम्पियर है तो टर्मिनल वोल्टेज क्या होगा। तो जनरेटर के लिए और मोटर के लिए दो अलग-अलग फार्मूला होता है। अब हम इसको फार्मूला पे पुट करते हैं। तो यहाँ फार्मूला पे हम पुट करते हैं, बैक ईएमएफ का मान जो है, बैक ईएमएफ बराबर V plus I A into R A, ये जनरेटर के लिए है। तो यहाँ पे बैक ईएमएफ का मान 500 दिया हुआ है, V को हम रख लेते हैं, प्लस आई ए का मान कितना है 200 है, और आर ए का मान है जीरो दशमलव दो, दशमलव हटाएंगे एक जीरो नीचे आएगा। आप इस, इसका मान बीस गुने दो के क्या होगा 40, और 40 अगर हम 500 से घटाते हैं तो कितना मान आएगा 460। तो यही इसका आंसर होगा। तो ये फार्मूला से कोई भी क्वेश्चन पूछा जाए आपको मिस नहीं करना है, ये क्वेश्चन याद रखना है। ये ज़रूर रिपीटेड होता है कोई भी टेक्निकल का एग्ज़ाम हो, खासकर जिसमें इलेक्ट्रिशियन थ्योरी या इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का क्वेश्चन हो। ये डिप्लोमा और आईटीआई दोनों में काम आएगा ऐसा क्वेश्चन इस टाइप का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, DC Machine में ब्रश क्या करता है। तो DC Machine में ब्रश का क्या काम होता है, चूँकि DC Machine में कम्यूटेटर और कार्बन ब्रश, कम्यूटेटर और कार्बन ब्रश, ये दो चीज़ लगे होते हैं। तो ब्रश का कार्य क्या है? स्मूथ रोटेशन नहीं है, और स्पार्किंग से सुरक्षा नहीं है, हानि कम करता नहीं। इसका आंसर है धारा प्रवाह हेतु पथ क्या होता है? मुहैया कराता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। स्थिर समानांतरण परिचालन के लिए शंट जनरेटर अत्यधिक उपयुक्त होते हैं क्योंकि इसकी वोल्टता अभिलक्षण क्या होता है? जो पैरेलल ऑपरेशन के लिए ज़्यादातर डीसी शंट जनरेटर का प्रयोग किया जाता है क्योंकि इसका क्या होता है? स्लाइटली डूपिंग कैरेक्टरिस्टिक होता है। तो आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों। ये DC motor और DC Generator जो हमारा DC Machine है उसका क्वेश्चन था जो हमने आपके साथ डिस्कस किया। अगर आपको ये टेक्निकल का सीरीज अच्छा लगता है तो कृपया हमें कमेंट करें ताकि हम भी प्रोत्साहित हो वीडियो बनाने के लिए आपके लिए। तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर कोई भी क्वेश्चन में आपको डाउट है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।